हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे exercise 3A का। और इसके भी मैंने इन दोनों क्वेश्चंस का, यानी ये टोटल जो चार क्वेश्चन है ना, इनका वीडियो पहले ही बना दिया है। बस आज की वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर टू, फोर, सिक्स और ये जो एट पार्ट है इसे सॉल्व करना सीखेंगे। बाकी आपको इन चारों का भी अगर वीडियो देखना है ना, तो उस वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप सारे के सारे वीडियोज़ को देख सकते हो। केवल आपको exercise 3A वाला जो लिंक रहेगा उसमें क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन को समझते हैं। इसमें बोल रहा कि by what least number should the given number be multiplied to get a perfect square, ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर। यानी ये जो नंबर्स हमें दिए हुए हैं ना, इसमें हम लोग कितने का मल्टीप्लाई करें, सबसे छोटा कौन से नंबर से अपन इसका मल्टीप्लाई करें ताकि ये नंबर मेरा क्या बन जाए, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। In each case find the number whose square is the new number. और साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि जब आप इसको परफेक्ट स्क्वायर बना लोगे तो वो जो परफेक्ट स्क्वायर बना है वो उसका जो स्क्वायर रूट है ना वो किसका है, यानी कि जो परफेक्ट स्क्वायर बना है वो किसका परफेक्ट स्क्वायर है। जैसे क्वेश्चन नंबर टू में आपने बताया था ना कि ये मेरा कितने का था, शायद ये वाला मेरा ट्वेंटी फोर नहीं एटी फोर का आया था, ये मेरा एटी फोर का स्क्वायर था। उसी तरीके से आपने लगभग हर क्वेश्चन में सीखा है, तो यहाँ भी वही काम करना बहुत ही सिंपल है। आइए मैं आपको कॉपी में समझाता हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो जो हमें नंबर दिया हुआ है वो है टू वन फाइव सिक्स। सबसे पहले क्या करना है, हम इसका प्राइम फैक्टर फाइंड करेंगे ताकि देखें कि इसका जो स्क्वायर निकल रहा है ना, यानी इसके जो फैक्टर्स हैं उनका स्क्वायर बन रहा है कि नहीं बन रहा, जैसे बाकी क्वेश्चन में हमने सॉल्व किया है। तो यहाँ हमारे पास टू वन फाइव सिक्स है, इसको जल्दी से आप लोग फैक्टर इसके निकाल लो। तो यहाँ मेरा ये लास्ट में सिक्स यानी टू से डिवाइड हो रहा है ना, टू वन या टू हो जाएगा। फिर हम लोग देखो अब यहाँ पर डबल डिजिट लेना पड़ रहा है। अगर आप शुरू में दो डिजिट लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे आप अगर डिवाइड अगर कर रहे हो तो दो डिजिट बाद में अगर ले रहे हो तो जीरो लगाना पड़ता है ना। सेम काम वैसे यहाँ भी करना पड़ेगा। हम लोग यहाँ पर दो डिजिट ले रहे हैं तो पहले एक जीरो लगाएंगे, उसके बाद लिखेंगे टू सेवन जा फिफ्टीन, सॉरी फोर्टीन, उसके बाद फिफ्टीन में से फोर्टीन कट होगा तो बचेगा वन, वो आगे जाकर तो सिक्सटीन बना देगा, तो टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा। इस तरीके से आपको इसको डिवाइड देना है। देन अब हमारा फिर टू से हो रहा है क्योंकि लास्ट में एट है, तो देखो टू फाइव जा टेन ले लो, शुरू में कितना डिजिट लेना है कोई दिक्कत नहीं है, जीरो वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर हमारा टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, वन बचेगा, आगे जाकर के एटीन बना दिया, तो टू नाइन जा हमारा एटीन हो गया। अभी हमारा किससे डिवाइड हो रहा है, लास्ट में नाइन आ गया, यानी टू से तो डिवाइड होगा नहीं, तो थ्री से हो रहा है कि नहीं, तो हमारा फाइव फाइव और थ्री एट होता है, एट और नाइन अगर हम ऐड करते हैं तो हमारा हो जाएगा सेवनटीन, तो सेवनटीन थ्री के टेबल में नहीं आता, यानी कि थ्री से भी डिवाइड नहीं होगा। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसके लास्ट में नाइन आता हो, तो एक तो थ्री का स्क्वायर है जिसके लास्ट में नाइन आता है, और एक सेवन का स्क्वायर है जिसके लास्ट में हमारा नाइन आता है, फोर्टी नाइन होता है ना, सेवन सेवन जा, यानी कि हमारा थ्री से अगर डिवाइड नहीं हो रहा तो सेवन से डिवाइड हो सकता है। सेवन से चेक कर लेते हैं, देखो सेवन सेवन जा मेरा फोर्टी नाइन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मेरा फिफ्टी थ्री में से फोर्टी नाइन कट हुआ, जो बता कितना, फोर बचा, वो फोर आगे जाकर इसको फिर से फोर्टी नाइन बना देगा, तो सेवन सेवन जा फिर से मेरा फोर्टी नाइन हो जाएगा। फिर हमारा ये सेवन से हो रहा है, देखो सेवन वन जा सेवन और फिर से सेवन वन जा सेवन। अब इलेवन आ गया है तो इलेवन किसी के टेबल में नहीं आता, इलेवन के टेबल में ही आता है, तो इलेवन वन जा इलेवन कर दो। तो जब हमने इसका फैक्टर निकाला तो हमने क्या देखा कि टू मल्टीप्लाई टू सेवन मल्टीप्लाई सेवन और एक इलेवन आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा परफेक्ट स्क्वायर तो नहीं बन रहा, इसका स्क्वायर हो जा रहा है और इसका स्क्वायर हो जा रहा है, लेकिन इलेवन का स्क्वायर नहीं हो रहा। तो हम लोग इसमें कितने का मल्टीप्लाई करें ताकि ये स्क्वायर बन जाए? तो सिंपल है, अगर हम इसमें एक और इलेवन ले आते हैं, रुको मैं रेड पेन से लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आए। अगर मान लो मैं एक और इलेवन के यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूँ तो अब यहाँ पर मेरा टू का भी पेयर बन जाएगा, सेवन का भी पेयर बन जाएगा, और जो एक इलेवन था उसके साथ भी एक इलेवन आ गया तो इलेवन का भी स्क्वायर हो जाएगा। तो उस कंडीशन में मेरा क्या बनेगा, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। कभी भी परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए उसके जो फैक्टर्स होते हैं उनका स्क्वायर होना बहुत जरूरी है। अगर फैक्टर का स्क्वायर नहीं है तो नंबर हमारा परफेक्ट स्क्वायर नहीं रहेगा। ठीक है, जैसे आपको मैंने क्वेश्चन नंबर टू में बताया था ना, इन क्वेश्चन को सॉल्व करके उसी तरीके से। चलो यहाँ पर फिर से ध्यान दो। तो यहाँ पर हमारे पास अब हम अपने को क्या करना है, इसमें इलेवन का मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर आप लोग लिखोगे द नंबर, द नंबर है ना, should be, should be multiplied, multiplied I E D by कितने से, तो इलेवन से। तो अपने को क्या करना है, इस नंबर में इलेवन का मल्टीप्लाई करना है। तो एक तो आप इस तरीके से लिख लोगे कि अपने को इसमें इलेवन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो एक आंसर निकल गया। पहला क्वेश्चन यही था कितने का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इलेवन का करना पड़ेगा। अब आपको बताना है कि जो नंबर अब बन रहा है उस वो किसका स्क्वायर है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर इस सभी का मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है ना। देखो सिंपल तरीका है, आप यहाँ पर लिखोगे न्यू नंबर, ठीक है। तो जो हमारा न्यू नंबर बनेगा उसके जो फैक्टर रहेंगे सेम इसी तरीके से रहेंगे, two multiply two, seven multiply seven. बस यहाँ पर जो मेरा एक इलेवन था पहले, अब हमने एक इलेवन का और मल्टीप्लाई कर दिया तो दो बार इलेवन लिख देंगे, तो जो नया नंबर बनेगा उसका फैक्टर कुछ इस तरीके से निकलेगा। अब आप लोग क्या करो, इसका स्क्वायर बना दो, टू का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर और इलेवन का स्क्वायर। अब हमने को जानना है कि नया जो नंबर बन रहा है वो कितने का स्क्वायर बनेगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सिंपली मल्टीप्लाई कर देंगे, two multiply seven multiply eleven का कंप्लीट स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा कितना हो जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन का टेन टाइम टेबल पढ़ते हैं तो हमारा वन फोर्टी आता है, और इलेवन टाइम यानी एक बार और फोर्टीन वन जा फोर्टीन करना पड़ेगा, तो वन फोर्टी और फोर्टीन हो जाएगा वन फिफ्टी फोर, यानी इन सभी का मल्टीप्लाई करोगे तो वन फिफ्टी फोर आ जाएगा। यानी कि जो नया नंबर बनेगा ना इसमें इलेवन का मल्टीप्लाई करने से वो जो होगा वो वन फिफ्टी फोर का स्क्वायर होगा। आपको नया नंबर जानने की भी जरूरत नहीं कि नया नंबर जो है वो कौन सा बना है, ये आपको नहीं जानना है। आपको डायरेक्ट यहाँ पर यही देखना है कि जो नया नंबर बन रहा है वो कितने का स्क्वायर है। तो नया नंबर जो है वो वन फिफ्टी फोर का स्क्वायर है। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं। तो देखो जो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है वहाँ पर हमें टू नाइन टू फाइव दिया हुआ है। तो हम लोग इसका भी क्या करेंगे, पहले फैक्टर निकाल करके देखेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ two nine two five, last में फाइव है, यानी कि ये तो फाइव से डिवाइड हो ही रहा है, लेकिन हो सकता है थ्री से भी डिवाइड हो, क्योंकि थ्री के टेबल में भी लास्ट में फाइव आ जाता है। तो हम लोग पहले चेक करेंगे थ्री से हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो देखो फाइव और टू हो जाता है सेवन, सेवन और टू नाइन, और नाइन मिला दो तो हो जाएगा टोटल एटीन, यानी इनका जो सम निकल रहा है वो एटीन हो रहा है। इसका मतलब ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो हम लोग पहले थ्री से डिवाइड करेंगे। यहाँ पर मेरा हो जाएगा देखो थ्री के टेबल में थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर से ट्वेंटी सेवन में से ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी सेवन कट हुआ तो बचा टू, वो आगे जाकर के इसको ट्वेंटी टू बना देगा तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू से ट्वेंटी वन कट हुआ बचा वन, वो आगे जाकर इसको फिफ्टीन बना देगा तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर थ्री से हो जाएगा हमारा, देखो यहाँ पर क्योंकि फाइव और सेवन हो जाएगा मेरे पास ट्वेल्व, और ट्वेल्व और नाइन होता है मेरे पास ट्वेंटी वन, यानी कि थ्री से डिवाइड हो रहा है। तो थ्री थ्री से नाइन ले लेंगे, थ्री टू जा सिक्स, आगे गया वन, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर थ्री से चेक कर लो तो फाइव और टू हो जाएगा सेवन, सेवन और थ्री होता है टेन। अब तो टेन आ गया जो कि थ्री के टेबल में नहीं आता, यानी कि अब थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो हम लोग इसको फाइव से करेंगे क्योंकि लास्ट में फाइव है। तो देखो फाइव सिक्स या थर्टी हो जाएगा, थर्टी टू में से थर्टी कट हुआ, बचा मेरे पास कितना वन, ठीक है, सॉरी वन बोल रहा हूँ टू, टू आगे जाकर इसको ट्वेंटी फाइव बना देगा तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर से मेरा फाइव से डिवाइड हो रहा है, फाइव के टेबल में फाइव वन जा फाइव हो जाएगा, वन आगे गया तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा, अब थर्टीन आ गया तो थर्टीन वन जा थर्टीन हो जाएगा। तो इसका जो फैक्टर निकल गया वो three multiply three multiply five multiply five multiply thirteen निकल गया। तो देखो यहाँ पर भी थ्री का और फाइव का पेयर बन रहा है, लेकिन थर्टीन का पेयर नहीं बन रहा। इसका मतलब कि अगर मैं इस नंबर में एक और थर्टीन का मल्टीप्लाई कर दूंगा ना तो ये मेरा क्या होगा, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पर फिर से वही आप लिखोगे कि the number should be multiplied by thirteen, यानी कि हमको क्या करना है, इसमें थर्टीन का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर स्टेटमेंट बताया था ना, सेम उसी तरीके से आपको यहाँ भी स्टेटमेंट बना करके लिख लेना है। तब उस कंडीशन में जो हमारा न्यू नंबर बनेगा, ठीक है, तो जो नया नंबर बनेगा वो three multiply three multiply five multiply five और फिर थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन बन जाएगा। यहाँ की क्योंकि पुराने वाले में केवल एक थर्टीन था, लेकिन नए नंबर में हमने क्या किया, थर्टीन का एक और मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर आप लोग दो बार थर्टीन लिखोगे। तो अब अपने को ये भी चेक करना है कि इसका स्क्वायर है, तो इसको थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर और थर्टीन का स्क्वायर बना दो। यहाँ पर आप लोग इसको कर दो थ्री मल्टीप्लाई फाइव और मल्टीप्लाई थर्टीन का स्क्वायर, तो ये हमारा कितना हो जाएगा यहाँ से फाइव थ्री जो हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन का टेबल टेन टाइम पढ़ते हैं तो वन फिफ्टी आता है, और थ्री टाइम और पढ़ेंगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, तो वन फिफ्टी प्लस फोर्टी फाइव कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी फाइव हो जाएगा। यानी कि इसका जब मल्टीप्लाई करोगे आप लोग तो वन नाइन्टी फाइव आएगा, यानी कि जो नया नंबर हमारा बन रहा है ना वो जो है वो नाइन्टी फाइव का स्क्वायर रहेगा। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करें। तो देखो ये मेरा सिक्स नंबर क्वेश्चन है जहाँ पर हमें सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और ट्वेंटी थ्री दिया हुआ है। चलो इसके भी फैक्टर फाइंड किए जाएँ। तो सबसे पहले सेवन सिक्स टू थ्री को इस तरीके से अंदर करो। उसके बाद अब देखो लास्ट में हमारा थ्री है तो हो सकता है थ्री से डिवाइड हो रहा हो, लेकिन चेक कर लेते हैं क्योंकि कई बार लास्ट में थ्री होने के बाद भी थ्री से डिवाइड नहीं होता है। तो यहाँ हमारे पास थ्री और टू हो जाएगा सिक्स, सिक्स सॉरी थ्री और टू हो जाएगा फाइव, फाइव और सिक्स हो जाएगा इलेवन, इलेवन में सेवन ऐड करेंगे तो हो जाएगा एटीन। तो एटीन थ्री के टेबल में आता है, यानी कि ये थ्री से डिवाइड हो जा रहा है। चलो थ्री से डिवाइड कर लेते हैं, थ्री टू जा सिक्स हो गया, वन आगे गया तो सिक्सटीन बन जाएगा, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर वन आगे गया तो ये ट्वेल्व बन गया, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व और लास्ट में थ्री वन जा थ्री। फिर से थ्री से हो रहा है क्या, तो फोर और वन फाइव और फाइव हो गया टेन और टू ट्वेल्व, बिल्कुल थ्री से हो जाएगा। देखो थ्री फोर जा थ्री फोर जा बोल रहा हूँ, थ्री एट जा हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फोर, वन बचेगा यहाँ पर से, वन आगे जाकर से फोर्टीन बना दिया तो थ्री फोर जा ट्वेल्व हो गया, फिर यहाँ पर से टू आगे जाएगा क्योंकि फोर्टीन था ये, तो टू आगे गया तो ट्वेंटी वन बन गया, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब फिर थ्री से हो रहा है क्या, तो एट और फोर हो जाएगा मेरा ट्वेल्व, ट्वेल्व में सेवन ऐड करेंगे तो नाइनटीन, यानी अब थ्री से नहीं हो रहा, तो सेवन है तो हो सकता है सेवन से डिवाइड हो जाए, सेवन वन जा सेवन हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, हाँ ये सेवन से हो रहा है, देखो सेवन वन जा सेवन हो जाएगा यहाँ पर, उसके बाद वन आगे जाएगा तो फोर्टीन बन जाएगा, तो सेवन टू जा फोर्टीन और फिर से सेवन वन जा सेवन, तो वन ट्वेंटी वन आ गया है। और हम क्या जानते हैं वन ट्वेंटी वन किसी से डिवाइड नहीं होता है, केवल इलेवन से होता है, इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन आता है और लास्ट में फिर इलेवन इलेवन वन जा इलेवन हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पर जब हमने इसके फैक्टर निकाले तो क्या देखा हमने कि थ्री मल्टीप्लाई थ्री हो रहा है, फिर multiply seven multiply eleven multiply eleven आ रहा है। यहाँ पर हमारा थ्री का भी पेयर बन रहा है और इलेवन का भी ग्रुप बन रहा है, ठीक है, लेकिन ये जो सेवन है इसका स्क्वायर नहीं बन रहा, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसमें एक और सेवन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। समझ में आया मेरी बात? यहाँ पर आप लोग ऐसे लिखोगे नहीं ना, बस आपको मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ। आप लोग लिखोगे कि the number should be multiplied by seven, यानी इस नंबर में अपने क्या करना पड़ेगा, सेवन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो जब आप सेवन का मल्टीप्लाई करोगे तो जो नया नंबर बनेगा, न्यू नंबर, वो क्या हो जाएगा, तो वो मेरा थ्री मल्टीप्लाई थ्री और सेवन मल्टीप्लाई सेवन हो जाएगा और फिर इलेवन मल्टीप्लाई इलेवन हो जाएगा, क्योंकि हमने पास यहाँ पर सेवन था नहीं, हमने क्या किया एक सेवन का मल्टीप्लाई कर दिया। तो इस कंडीशन से हमारा ये क्या हो जा रहा है, थ्री का स्क्वायर मल्टीप्लाई सेवन का स्क्वायर मल्टीप्लाई इलेवन का स्क्वायर आ जा रहा है। तो यहाँ से आप लोग चेक कर लो कि ये कितने का नया नंबर जो है किसका स्क्वायर बनेगा, तो थ्री मल्टीप्लाई सेवन मल्टीप्लाई इलेवन का कंप्लीट स्क्वायर कर दो, तो थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो टू हंड्रेड टेन आ जाएगा। और उसमें फिर हम लोग को एक बार और ट्वेंटी वन का टेबल पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर इलेवन से मल्टीप्लाई करना था, तो ट्वेंटी वन इसमें और ऐड कर दो तो टू हमारा थर्टी वन हो जाएगा, यानी कि जो नया नंबर बनेगा ना वो टू थर्टी वन का स्क्वायर बनेगा। इस तरीके से आपको इसको भी सॉल्व करना था। चलिए जल्दी से एक जो लास्ट क्वेश्चन है इसी क्वेश्चन उसे सॉल्व किया जाए। तो देखो लास्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है टू फोर सेवन फाइव। चलिए फैक्टर निकाल लें इसके भी। तो टू फोर सेवन फाइव हमारा थ्री से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो लास्ट में फाइव है तो टू से तो होगा नहीं, थ्री से चेक कर लो। ये हो जाएगा हमारा सेवन और फाइव ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्स हो जाएगा टोटल एटीन, यानी ये थ्री से डिवाइड हो रहा है। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, फिर थ्री टू जा सिक्स, वन आगे गया, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, एट टू फाइव आ गया है, एट और टू टेन होता है और फाइव फिफ्टीन होता है, यानी कि फिर से थ्री से हो जाएगा। थ्री टू जा सिक्स हो गया, थ्री टू आगे गया तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिर हम वन आगे गया तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर थ्री से हो रहा है क्या, तो फाइव और टू सेवन और सेवन मिला करके हो जाएगा फोर्टीन, तो फोर्टीन थ्री के टेबल में नहीं आता, यानी थ्री से नहीं हो रहा, तो फाइव से कर लेते हैं। फाइव फाइव जा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी फाइव कट हुआ, बचा टू, तो ये इसको जा करके ट्वेंटी फाइव बना देगा, तो फिर से फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर से यहाँ पर फाइव से हो रहा है, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, इलेवन आ गया है तो वो इलेवन वन जा इलेवन ही हो जाएगा। तो ये मेरा three multiply three multiply five multiply five multiply eleven हो जा रहा है। तो यहाँ से हम लोग इसको क्या करेंगे, अगर अपन एक इलेवन का और मल्टीप्लाई कर दें तो ये मेरा क्या होगा, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग वही लिखेंगे कि the number should be multiplied by eleven, ठीक है। तो जो हमारा न्यू नंबर बन रहा है, जिसको मैं शॉर्टकट में एन एन लिख देता हूँ, वो हो जाएगा मेरा थ्री का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर मल्टीप्लाई इलेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो three multiply five multiply eleven का ये कंप्लीट स्क्वायर कर देते हैं अपन। चलो आप लोग इसका मल्टीप्लाई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि ये जो नंबर है ये किसका स्क्वायर होने वाला है, ठीक है। बाकी अगर आपको अभी भी कुछ डाउट होगा तो आप मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम के थ्रू पूछ सकते हो, उनका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Thank you for watching.